फ्रेंड्स, आज छठे दौर की बातचीत हुई किसान नेताओं और भारत सरकार के बीच में, जिसमें कोई नतीजा अभी तक नहीं निकल पाया। हालांकि सरकार के रुख में थोड़ी सी नरमी देखने को मिली और जो कृषि मंत्री हैं उन्होंने थोड़ा सा टाइम मांगा है किसान यूनियन से उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। इसके साथ ही साथ किसान यूनियन ने पहले ही अनाउंस किया है कि 8 तारीख को हम Bharat Bandh करेंगे और जो कि Bharat Bandh होगा। किसान यूनियन ने पहले ही कह दिया कि जो भी रास्ते बचे हुए हैं दिल्ली के उनको भी बंद कर दिया जाएगा। ये जो नया कृषि कानून है, जो हमारे अन्नदाता किसान हैं उनके लिए जैसी दोहरी मार लेके आया है, ये तो सभी जानते हैं कि आज देश के सीमा पे जो मरने वाला है जवान है, उससे ज्यादा किसान आत्महत्या करते हैं। आज देश में अगर कोई घाटे का बिजनेस कोई कर रहा है तो किसान ही कर रहे हैं। Government of India की 2015 में जो कमेटी की रिपोर्ट आई, जिसमें ये कहा गया कि किसानों की साल भर की आय सिर्फ 20,000 रुपये है, यानी तकरीबन 1500-1600 रुपये महीने की है। क्या इस इतनी कम आमदनी में कोई अपने बच्चों को अपना पढ़ा सकता है? कोई अपने बच्चों के लिए एक अच्छा भविष्य देख सकता है? उनके स्वास्थ्य है, शिक्षा है, सम-, सभी तरह का वो रोजगार है, कुछ देख सकता है? कुछ भी नहीं है। खेती, एग्रीकल्चर का सभी को पता है। अमेरिका में जो एग्रीकल्चर जो चल रही है वो वहाँ गवर्नमेंट सब्सिडी देकर उन किसानों को अपना एग्रीकल्चर खेती करा रही है। इतनी ज़्यादा हालत ख़राब है और भारतीय सरकार ने एग्रीकल्चर को बिल्कुल सत्यानाश करने के तौर पे ये 3 कानून पास किए सितंबर में, जिसके ऊपर हमारे अन्नदाता जो किसान हैं सड़कों पर आए। 8 तारीख को चक्का जाम, अ, पूरे Bharat Bandh किया जाएगा और इस देश, इस सरकार को, इस BJP सरकार को जो पिछले 6 साल से हिटलरी तरीके से अपना राज कर रही थी, उसको अब छठी का दूध याद दिलाने का टाइम आ चुका है।
वैसे सरकार ने अपना छठे दौर की बातचीत के लिए नौ तारीख का डेट फिक्स की है, लेकिन आठ तारीख को इनको अकल आ जाएगी जब Bharat Bandh होगा और पूरी तरह से ये सरकार अपना घुटने पे आ जाएगी। इनको एक गलतफहमी थी कि मीडिया और ईवीएम के बदौलत ये पूरे भारत के ना हर एक हर एक भारतवासी को ये गद्दार सिद्ध कर देंगे, कर सकते हैं और हर एक इलेक्शन को ये जीत सकते हैं। हालांकि अभी ईवीएम अभी मुद्दा है और ईवीएम को भी वो करने के लिए सभी लामबंद हो रहे हैं पूरे देश में। पहले तो अभी इनको, इस सरकार को ये सबक सिखाना बहुत ज़रूरी है, जो इन्होंने हिटलरी तरीका जो अपनाया हुआ था, ये किसानी, जो ये किसान बिल ना होके ये पूंजीपति बिल है। सारे के सारे तीनों के तीनों जो क्लॉज हैं वो पूंजीपतियों के फेवर में है। कोई कह दे कि किसान के फेवर में है तो मैं ही मान जाऊं। ये कहते हैं कि हमने पूरे देश में किसानों के लिए वो आ, कहीं भी बेच सकते हैं सामान अपने उपज को। ये क्या आज से? ये तो सन सतहत्तर से लागू है। क्या हम फल नहीं खाते क्या नागपुर के, इलाहाबाद के, और ये क्या हम सब्जी नहीं खाते क्या इन उनके इधर उधर की? एक देश के कोने से दूसरे कोने को तो किसान जा सकता है। सबसे बड़ी दिक्कत तो ये अनाज और ये धान और चावल गेहूं पे थी, जो किस मंडियां जो जिसमें कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस था और अपना किसान अपना थोड़ा अपना उस पर मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे थोड़ा अपना अपना जो लागत निकाल लेता था उसकी पूरी खेती की। दूसरा, इन्होंने बिल में लाए एसेंशियल कमोडिटी एक्ट को बिल्कुल ख़त्म कर दिया, सारा का सारा पूंजीपतियों के हवाले कर दिया कि अब पूंजीपति अपना जितना मर्जी स्टॉक करेंगे और जितने मर्जी स्टॉक करने के बाद पूरे उसमें मार्केट में अपना सप्लाई कम कर देंगे, जिससे कि उसके वैल्यू बढ़ जाए, पैसे वैल्यू बढ़ जाए और फिर अपना उसको मार्केट में निकाल देंगे। ये बिजनेस का। तीसरा, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का, जो कभी ईस्ट इंडिया कंपनी ने अभी 200 साल पहले चलाई थी। लॉर्ड कॉर्नवालिस जो गवर्नर, भारत के गवर्नर जनरल थे, जिन्होंने किया था ये कि उनको किसानों को उनकी ज़मीन पे ही अपना उनका मजदूर बना दिया था। तो ये हालत है। गवर्नमेंट इनको एक तरह से बिजनेस जो ये जो बिजनेसमैन को की निगाह थी इन पे कि इनकी किसानों की ज़मीन को छीना जाए और इन पे अपना बड़े बड़े अपना शॉपिंग कॉम्प्लेक्स और रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स बनाया जाए। लेकिन आज सरकार थोड़ा नरमी दिखाया है इन्होंने और कृषि टाइम मंत्री ने भी टाइम मांगा है, लेकिन सरकार के ये जो नीति है वो है, इस पे किसान यूनियन कभी किसान संगठन, पूरा किसान देश का, भारत का झुकेगा नहीं। आज डीएम के तमिलनाडु से भी एग्रीकल्चर के किसानों ने अपना समर्थन दिया इसको, महाराष्ट्र से किसानों ने अपना समर्थन दिया, महाराष्ट्र से लोग आए अपने यहाँ पे समर्थन देने के लिए, क्योंकि ये जो कानून है ये सिर्फ एक किसानों के लिए नहीं है, हर एक देशवासी पे इसका असर पड़ने वाला है। तो अभी आठ तारीख को देखते हैं, उसमें Bharat Bandh होगा। आप एक बार जाकर देखिए कि किस तरह से किसान वहां पे अपना इस ठंड में अपना चद्दर तान के सोए हुए अपना सिंह।